आज हम आपको बाफला बाटी की रेसिपी बता रहे हैं। किस टाइप से आप बड़ी आसानी से बाफले बना सकते हो, बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट, बिल्कुल घर जैसे। बहुत ही आसान तरीका है इसका कि देखिए हमारे बाटी बहुत ही अच्छी तरीके से बन चुकी है। इसी टाइप से आप बाटी बनाइए। बहुत सारी सीक्रेट बताएंगे हम आपको कैसे आप टेस्टी बाफला बाटी बना सकते हो। हमारे वीडियो का अंत तक देखना। हमारे वीडियो आपको अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। तो चलो आइए ऐसे ही टेस्टी और स्वादिष्ट बाफला बाटी की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। पहले हमने गंगवाल का बाफले का आटा लिया है, गंगवाल का। आप कौन सी भी कंपनी का ले सकते हो, चक्की पे पिसवा सकते हो। फिलहाल हमने गंगवाल का बाफले का आटा लिया है। इस टाइप से इसको काट लेंगे। ये देखिए इस टाइप से।
ये
स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। स्वाद अनुसार हमने नमक डाल दिया है, न कम डालना है ना ज़्यादा डालना है, आपको जितना लगे उतना ही डालना है। थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी ऐड कर दिया। थोड़ा सा सौंफ ऐड करेंगे। ये देखिए इस टाइप से सौंफ ऐड कर दिया है। सौंफ आपको ज़्यादा नहीं डालना है, कम ही डालना है सौंफ। सौंफ ऐड करने के बाद हम डालेंगे अजवाइन। अजवाइन से आपके बाफले में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा अजवाइन डालने से, इसलिए अजवाइन आप ज़रूर डालिए। अजवाइन भी आपको ज़्यादा नहीं डालना है, ज़्यादा डाल दोगे आप तो कड़वे कड़वे हो जाएंगे बाफले, इसलिए अजवाइन की मात्रा थोड़ी कम ही रखिए आप। थोड़ा सा खाने का सोडा, इससे हमारे बाफले थोड़े सॉफ्ट बन जाएंगे। खाने का सोडा डालेंगे थोड़ा सा, इसकी मात्रा बहुत ही कम रखना है आपको, हल्की सी मात्रा रखना है इसको खाने के सोडे की। थोड़ा सा खड़ा धनिया, खड़े धनियों के एक के दो भाग करके खड़ा धनिया ऐड कर देंगे, इससे हमारे बाफले में थोड़ी जान आ जाएगी खड़ा धनिया डालने से। खड़ा धनिया और अजवाइन आप ज़रूर डालिए। इस टाइप से सारे मसालों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब आटे को लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से सभी मसालों को आटे के अंदर मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये इस टाइप से हमने आटे को अच्छे से मिक्स कर लिया है सभी मसालों के साथ। इस तरह से पानी ऐड कर देंगे। पानी एक साथ ऐड नहीं करेंगे, धीरे धीरे पानी ऐड करते रहेंगे और मिक्स और मिक्स करते रहेंगे। ये देखिए इस टाइप से, ये देखिए इस टाइप से धीरे धीरे आटे को मिक्स करते रहेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते रहेंगे। धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते रहेंगे।
बीच बीच में पानी डालते रहेंगे आटे में। इस टाइप से धीरे धीरे हमारा आटा तैयार हो रहा है। इस तरह से हमने अच्छे से आटे को लगा लिया है और थोड़ा इसको फैला के छोड़ दिया। दस से पंद्रह मिनट तक इसको ऐसे फैला के छोड़ देंगे, जिससे हमारा आटे बहुत ही लोच आ जाएगा और थोड़ा सा गल जाएगा और बहुत ही सॉफ्टनेस आ जाएगी। दस पंद्रह मिनट तक इसको ऐसे ही फैला के छोड़ देंगे। पंद्रह मिनट में अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, बिल्कुल इसमें लोच आ चुकी है। इसकी बाटी बनाएंगे हम अब। ये देखिए इस टाइप से गोल गोल बाटी तैयार करेंगे हम। बाटी को ना ज़्यादा बड़ी रखेंगे ना ज़्यादा छोटी, मीडियम साइज में बाटी तैयार कर लेंगे। इस टाइप से बाटी को तैयार कर लिया है हमने। ये देखिए इस टाइप से एक एक करके सारी बाटी को हमने तैयार कर लिया है। इस टाइप से सारी बाटी को गोल गोल के तैयार कर चुके हैं हम। ये हमारी बाटी पूरी तरीके से ओवन में लगने के लिए तैयार हो चुकी है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से हमने बाटी को बेला है। इसी टाइप से आप साइज रखिए बाटी का ओवन के लिए। इस टाइप से ओवन लेंगे हम और इसको एक से दो मिनट तक अच्छे से गर्म करेंगे गैस के ऊपर। उसके बाद इस पे बाटी ऐड की जाएगी। ये गर्म होने के बाद हम इस पे बाटी ऐड करेंगे। ओवन अच्छे से गर्म हो चुका है। अच्छे से गर्म होने के बाद हम इस पे बाटी ऐड करेंगे अच्छे से। ये देखिए इस टाइप से एक एक करके बाटी ऐड कर देंगे। इसी टाइप से आप बाटी ऐड करिए। ये देखिए इस टाइप से ओवन पे हमने सारी बाटियों को अच्छे से ऐड कर दिया है। गैस की फ्लेम ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है, वरना हमारे बाटियाँ जलने की संभावना रहती है। तो आप धीरे धीरे इनको पलटाते रहिए बीच बीच में बाटियों को। इस तरह से हल्का हल्का सा बाटी को बीच में घुमाते रहेंगे, जिससे हमारी बाटी जलेगी नहीं और अच्छी क्रिस्पी बनेगी। इस टाइप से हल्का सा बाटी गर्म होने के बाद उसके ऊपर ढक्कन से ऐड कर देंगे अच्छे से। इस टाइप से बाटी को ढक देंगे अच्छे से। इस टाइप से ओवन पे अच्छे से बाटी को ढक देंगे। दो तीन मिनट बाद चेक करते रहेंगे और बाटी को पलटते रहेंगे। इस टाइप से बीच बीच में बाटी को पलटाते रहेंगे। हमारी बाटी देखिए इसे बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट बनने लगी है।
ये देखिए इस टाइप से हमारी बाटी अच्छे से सिक के तैयार हो रही है। इस टाइप से बाटी को पलटाते रहेंगे धीरे धीरे, वरना हमारी बाटी जल जाएगी।
आप बोलोगे ना फिर उसमें जाएगा।
इस टाइप से बाटियों को पलटाते रहेंगे। लगभग हमारी बाटी बनके तैयार हो चुकी है। ये देखिए इस टाइप से बाटी फटने लगे तो समझना चाहिए कि आपकी बाटी अच्छे से सिक चुकी है। इस टाइप से देखिए हमारी सारी बाटियां अच्छे से ब्राउन ब्राउन हो चुकी है। सारी बाटियां अच्छे से ब्राउन हो चुकी है। इससे पता चल रहा है कि हमारी सारी बाटियां अच्छे से सिक के तैयार हो चुकी है। ये देखिए इस टाइप से सांची घी में हम बाटी को ये कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए दोस्तों हमारा बाफला बाटी बहुत ही अच्छी तरीके से बनके तैयार हो चुकी है। इसी रेसिपी से आप बाटी बनाइए, बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बाटी बनेगी आपकी। हमारा वीडियो आपको अच्छा लगता है लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। रोज़ हमारे नए नए वीडियो देखिए। धन्यवाद।